नमस्कार प्रेदर शको स्वागत है आपका हमारे चैनल गुंजन एस्टो में तो आज की इस वीडियो में हम हतेली में बनने वाले त्रिशूल के बार में बात करें लेकिन उससे पहले हम आपको बता दे कि पुरुष अपने दाय हाथ को माने माने एवं इस तरी अपने बाय ह हाथ को देखें तो वैसी तो विक्ति की हतेली में कई परवत पर त्रिशूल का निशान बन सकता है लेकिन आज हम केवल हरीदे रेखा पर त्रिशूल के बार में बात करेंगी मतलब की विक्ति की हरीदे रेखा करिश्ट का उंगली के नीचे से शुरू होकर शनी परवत त ये रहा मंगल शेत्र अभियदे विक्ति की हृदे रेखा गुरु परवत तक जाती है और उसमें से एक रेखा निकल कर शनी परवत तक चली जाती है और साथ ही एक रेखा निकल कर मंगल शेत्र के और चली जाती है तो ये कुछ इस प्रकार से त्रिशूल जैसी आकरेती बना गुरु परवत की और एक रेखा जाने के कारण, ये विक्ति दिल से काफी भावोग होते हैं, उदार हिरीदे के होते हैं, इनके मन में किसी के प्रतिछल कपट नहीं होता। लेकिन तरिशूल की अकरिती बनने के कारण, यानि कि इसमें से रेखाओ के अलग-अलग परवत पर जाने के कारण, ये हैं विक्ति के अलग-अलग सवभाव को दर्शाती हैं, मतलब कि ऐसे विक्ति में अलग-अलग सवभाव की प्रवरती पाई जाती हैं, जो कि इनके इन व्यक्तियों में अलग ही behavior देखने को मिलता है जैसे कि कोई भी माहूल हो ये अपने आपको उस माहूल में ही ढाल लेते हैं हृीदे रेखा का गुरु परवत और शनी परवत तक जाना साथ ही मंगल परवत तक जाना इस प्रकार का त्रिशूल बनना यह भी बताता है कि जब किसी व्यक्ति की मदद करने की बारी आती है तो ऐसे व्यक्ति काफी सोच समझ कर मदद करते है मतलब कि ये उस व्यक्ति की मदद तो करना चाहते है और ये उनकी मदद भी करते है लेकिन कुछ प्रैक्टिकल प्रवृती होनी के कारण ये विक्ति पहले अच्छे से सोच से समझते भी है अब मंगल शेतर की और एक रेखा निकलने के कारण इन विक्ति को अचानक से ही क्रोध आजाता है जो कि इनको भी समझ नहीं आता और फिर ही अचानक से ही दूसरे पर हावी हो जाते हैं पूरी तरह से हतेली में रिदे रेखा को कुछ इस प्रकार से त्रुशूल बनना मतलब की एक रेखा शरी परवत पर एक रेखा गुरू परवत पर और एक रेखा निकलकर मंगल शेतर पर जाना टोटली काफी अच्छा माना जाता है क्योंकि इन विक्ति में तीनों प्रकार की प्रवर्ती होती है जो कि इनको हर माहोल में ढलने के लिए विवश करती है और इनको काफी इन चीजों से दिक्कते भी नहीं होती इन व्यक्ति में तीनों प्रकार के गुण पाय जाते हैं जैसे की भावक प्रफरिती के प्रैक्टिकल प्रफरिती के भी मतलब की दिमाग से सोच विचार करने के और साथ ही हर सीचुएशन को कैसे इनको हैंडल करना है ये अच्छ से जानते हैं अब यदि हरीदे रेखा में से जो त्रिशूल वाले रेखाएं हैं वो सारी निकल कर गुरु परवत की और ही इशारा करती है तो ऐसे व्यक्ति हरीदे से काफ़ी ज्यादा भावक होते हैं काफ़ी उदार हरीदे प्रवृति की होते हैं जब भी कोई मतलब इनसे मदद मांगता है तो ये बीना कुछ सोचे समझे ही उसकी मदद कर देते हैं चाहे वो एक लाग की मदद हो या फिर दस जार की जो भी इनको मदद करनी है जो भी कोई व्यक्ति इनसे मदद मांग रहा है ये बीना कुछ अपना स्वार्थ सोचे समझे उस विक्ति की मदद कर देते है अब यदि विक्ति की रिदे रेखा में से एक रेखा निकल कर मंगल परवत की और जाती है और बागे की ये दोनों रेखाए शनी परवत तक ही रुखती है और साथ ही विक्ति की मस्तशिक रेखा भी आगे जाकर दो भागों में बढ़ जाती है तो ये इनकी बीजनस के लिए काफी अच्छ होता है ये विक्ति विपार में अपना मुनाफ़ा सोचते हैं और साथी यदि किसी विक्ति की मदद भी करते हैं तो सबसे परवट की और इशारा करती है ये उसी परवट का स्वरूप उसी परवट का स्वभाव अपने उपर धारन कर लेती हैं जैसे कि हमने पहले बताया था कि ऐसे विक्तिंगे पर भगवान शिव या फिर देवी शक्ति की क्रिपा सदयव बनी रहती है जब भी इनको कोई मुश्किल पढ़ती है तो भगवान शंकर या फिर माता देवी मादूरगा इनका साथ देती है लेकिन ध्यान रखेगा यदि आपके हिरीदे रेखा दो केवल दो भागों में ही विभाजित होती है तो यह हतेले में त्रिशूल नहीं बनाती बल्कि यह वी चिन होता है जो कि भगवान विश्नु का चिन माना जाता है ऐसे विक्ति पर भगवान विश्नु की कृपा बनी रहती है वी चिन से समंदित पूरी वीडियो हमारे चैनल में दे दी गई है अगर आप चाहे तो इस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दिया जाएगा अगर आप चाहे तो इसे देख सकते हैं तो अगर सूरे परवत पर विक्ति की त्रिशूल बनता है तो यह है बहुत ही ज़्यादा शुमाना चाता है क्योंकि ऐसे विक्ति को आगे चलकर नाम, यश, सम्रिद्धी हर कुछ मिलता है जो कि यह चाहते हैं लेकिन ध्यान यह रखेगा कि इस त्रिशूल को कोई अन्य रेखा कर ना कारती हो सूरे परवत पर बने वाले त्रिशूल की रेखा जितनी लंबी होती है हर किसी परवत पर त्रिशूल का होना अलग-अलग रास कोलता है जैसे अगर बुद्ध परवत पर त्रिशूल का निशान है तो यह विक्ति के विपार के लिए काफी शुब होता है ऐसे विक्ति को हर बर विपार में मुनाफ़ा मिलता है अगर यह अपना कोई बिजनस करना चाहते है चाहे इस तरी हो या पुरुष हो तो इनको अपने विपार में अपार सफलता भी मिलती है अगले आने वाली वीडियो में हम कोशिश करेंगे कि हतेली पर हर परवत पर बनने वाले त्रशूल के चीन के बारे में बात करेंगे